जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज हम बना रहे हैं बिल्कुल मुंबई स्टाइल में तवा पुलाव, जिसे खाने के बाद ना बस आप इसे खाते रह जाएंगे। बस जो pav bhaji का मसाला रहता है उसमें हम पके हुए चावल को मिलाकर एकदम चटपटा सा मसालेदार पुलाव बनाकर तैयार करेंगे। इसे आप टिफ़िन के लिए भी बना सकते हैं या फिर लंच। तो बस हमें 1 cup इतने Sela rice लेने हैं या फिर आप बासमती चावल भी ले सकते हैं। तो चावल को पहले हम 2 से 3 बार पानी से अच्छी तरह से वॉश कर लेते हैं। फिर इसमें पानी डालकर हमें तकरीबन 30 मिनटों के लिए इसे सोक करने के लिए रख देना है। आधा घंटा होने के बाद चावल में से हम पानी को छान लेंगे। अब एक बड़ा सा बर्तन लेते हैं, इसमें हमें 4 cup इतना पानी ऐड करना है। फ्लेम को हमें तेज़ आंच पर ही रखना है। अब इसमें जाएगा आधा चम्मच इतना नमक, पाव चम्मच इसमें हल्दी पाउडर ऐड करते हैं और बस इसमें उबाल आने देते हैं। पानी में जब अच्छे से उबाला जाए तब हम इसमें भिगोए हुए जो चावल हैं वो ऐड करेंगे। ध्यान रहे उबलते हुए पानी में हमें चावल ऐड करना है, जिससे चावल है वो अच्छे से खिले खिले बनेंगे। तो बस चावल अच्छे से पक जाए तब तक इसे हम पकने देते हैं। बस 8 से 9 मिनटों में चावल पक जाते हैं। तो चेक करते हैं चावल पक चुके हैं, तो इसे हम फ़ौरन ही छन्नी में निकाल लेंगे। तवा पुलाव के लिए चावल है वो अच्छे से खिले खिले होने चाहिए। ओके, अब इसे हम रखते हैं साइड में। तवा पुलाव बनाने के लिए तवे को हमने चूल्हे पर रख दिया है। एक बड़ा चम्मच इसमें तेल ऐड करते हैं और थोड़ा सा Butter डाल कर ना पहले इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। तवा पुलाव बनाने के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि तवा पे ही इसे आपको बनाना है, आप कोई भी बर्तन में इसे पका सकते हैं। अब इसमें आधा चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे। एक लंबाई में कटा हुआ इसमें प्याज डालेंगे और प्याज को ना हमें हल्का फ्राई कर लेना है। प्याज जब अच्छे से ट्रांसलूसेंट हो जाए तब इसमें हम गाजर के टुकड़े हैं वो ऐड करते हैं। थोड़ी सी French beans, थोड़ी सी शिमला मिर्च है वो ऐड करते हैं। ताज़े मटर जाएंगे इसमें। थोड़ी सी यहाँ पर मैं फूलगोभी भी डाल रही हूँ। थोड़ा सा नमक ऐड करते हैं और बस कुछ मिनटों के लिए सब्जियों को फ्राई करते हैं। अब इसमें हमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर है वो ऐड करना है। तेज़ आंच पर रखकर ही हमें सब्जियों को अच्छे से चम्मच से चलाते हुए फ्राई करना है। अब इसमें बॉईल किया हुआ आलू डालेंगे। आलू को बॉईल करके इसमें ऐड करिएगा और इसे अच्छे से मिलाते हुए पकाएंगे। तवा पुलाव के लिए जो सब्जियां रहती है ना उसमें हल्का क्रंच रहता है, मतलब कि आपको इसे ओवर कुक नहीं करना है, इसमें हल्का करारापन रहना चाहिए। जब सब्जियां है ना वो अच्छे से भून जाए तब हम ना सब्जियों को साइड में करेंगे और बीच में मसाले भुनने के लिए जगह बनाएंगे। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा Butter और Butter को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। फिर इसमें 1 चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे। मैंने 2 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च को ना पानी में मिलाकर इसकी पेस्ट बनाई है, वो इसमें ऐड करते हैं। तो बस हमें इसे 2 मिनटों के लिए अच्छे से फ्राई होने देना है ताकि जो अदरक लहसुन का कच्चा फ्लेवर है वो निकल जाएगा। अब इसमें हम थोड़ी सी हल्दी पाउडर ऐड करते हैं। 2 चम्मच इसमें जाएगा मोस्ट इम्पॉर्टेंट pav bhaji masala, पाव चम्मच इतना धनिया पाउडर, पाव चम्मच Chat masala पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच कसूरी मेथी, थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया के पत्ते, और सारे मसालों को ना अच्छे से भूनेंगे पहले। अगर आपको लगे कि मिश्रण ड्राई है तो आप ना इसमें थोड़ा सा पानी डालिएगा, जिससे मसाले हैं ना वो जलेंगे नहीं। नेचुरल कलर के लिए ना इसमें हम थोड़ा सा किसा हुआ बीट रूट है वो ऐड करेंगे। सब्जियों में हमने थोड़ा सा नमक ऐड किया हुआ है, बस थोड़ा सा नमक डालेंगे और बस इसे अच्छे से भूनेंगे। तो देखिए यहाँ पर बढ़िया सा हमारा मसाला है वो भून चुका है, जो ठेले वाले बनाते हैं ना वैसे ही लग रहा है। अब सब्जियों को ना हम इसमें अच्छे से मिक्स करते हैं और एक दो मिनट के लिए इसे और पकाएंगे। जैसे हम pavbhaji के लिए मैश करते हैं वैसे हमें इसे मैश नहीं करना है। अब इसमें हम पके हुए जो चावल है वो ऐड करते हैं। ऊपर से ताज़े धनिया के पत्ते डालेंगे और इसे अच्छे से मिलाते हुए हम इसे दो से तीन मिनट के लिए स्टर फ्राई करेंगे। गाइस ये हमारे मुंबई का स्पेशल tawa pulao है। क्या कहते हैं, चाइनीज़ वाले फ्राइड राइस से कई गुना बढ़िया है। खा के देखिएगा एक बार। सो बस इसे चम्मच से चलाते हुए हमें इसे मिक्स करना है। कभी pavbhaji बच जाए ना तो आप इस तरह से tawa pulao बना सकते हैं। सो बस इसे हमने तेज़ आंच पर रखकर मिक्स कर लिया है। अब इसके ऊपर हम थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया के पत्ते डालेंगे और थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे और गर्मा गर्म इसे सर्व करते हैं रायते के साथ। बहुत ही चटपटा सा मसालेदार tawa pulao रेडी है। तो इसे आप बनाइए और इन्जॉय करिए। तो फिर मिलती हूँ और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप घर का खाइएगा और अपना ख्याल रखिए।